नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं HP JBT का स्पेशल टेट का एग्जाम, जो कि आज के दिन 15 अक्टूबर 2023 को एचपी बोर्ड द्वारा कंडक्ट करवाया गया था। इसमें हम जीके वाला सेक्शन डिस्कस करेंगे और जीके जो है वो टोटल करंट अफेयर जीके यहाँ पर डाला गया है। इस बार एचपी जीके का एक भी क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा और काफ़ी हार्ड लेवल का जीके डाला गया है। तो चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं किस कौन कौन से किस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर जीके के पूछे गए थे। तो GK सेक्शन में देखिए question number 121, who has recently been conferred with the highest civilian honour of the Assam. हाल ही में किसे असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से हाल ही में सम्मानित किया गया है डॉक्टर तपन सैकिया को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर right answer. Next question, recently which country's world cup winning footballer Mesut Ozil has announced his retirement. हाल ही में किस देश के विश्व विजेता फुटबॉलर मेसुट ओजिल ने संन्यास की घोषणा की? तो मेसुट ओजिल जो थे ये किस देश के फुटबॉलर खिलाड़ी थे? ये थे जर्मनी के। ऑप्शन नंबर सी जर्मनी यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, recently which state government has been launched मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना। तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है? तो ये वाली योजना जो हाल ही में शुरू की है छत्तीसगढ़ ने। Option number B is the right answer. Next question, which country has recently tested and under water nuclear capable attack drone. हाल ही में किस देश ने पानी के भीतर परमाणु सक्षम हमला करने वाले ड्रोन का परीक्षण किया? पानी के अंदर परमाणु सक्षम हमला करने वाले ड्रोन का परीक्षण हाल ही में किया है नॉर्थ कोरिया ने, उत्तर कोरिया ने। Option number C right answer. Next question, अभी देखिए, who has recently won the first title of Miami Open 2023। हाल ही में किसने मियामी ओपन 2023 का पहला खिताब जीता है? तो ये खिताब जीता है डेनिल मेदवेदेव ने। Option number B Daniil Medvedev. Next देखिए, who has recently conquered Mount Kilimanjaro in Africa wearing a longer. हाल ही में किसने लुआंचरी पहनकर अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो को फतेह किया है? तो इसको फतेह किया है अंजलि शर्मा ने। Option number B is the right answer. सभी क्वेश्चन यहाँ पर करंट अफेयर के डाल दिए हैं इस बार। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है 127 क्वेश्चन, हाल ही में सलीम दुरानी का अट्ठासी साल की उम्र में निधन हुआ, वे कौन थे? अट्ठासी साल की उम्र में हाल ही में सलीम दुरानी का निधन हुआ, वे कौन थे? तो वे पूर्व क्रिकेटर थे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, in which state union territory space station design lab has been inaugurated recently. हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब का उद्घाटन किया? स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब का भी हाल ही में उद्घाटन किया है गुजरात के अहमदाबाद में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन विप्रो के ए पी एम ई ए क्षेत्रों के प्रमुख बने हैं? Who has recently become the chief of Wipro A P M E A region. तो वो बने हैं Badri Nivasan. Option number A यहाँ पर 29 का राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट देखिए, recently in which city the Uttarakhand government is going to set up a sport university. हाल ही में उत्तराखंड सरकार किस शहर में स्पोर्ट यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रही है? स्पोर्ट यूनिवर्सिटी ये स्थापित करने जा रही है उत्तरा, उत्तराखंड सरकार हल्द्वानी में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, हल्द्वानी। नेक्स्ट देखिए, who was given the Abel award recently. हाल ही में एबल पुरस्कार किसे दिया गया है? एबल पुरस्कार हाल ही में दिया गया है लुइस कैफरेली को। Option number C right answer, Louis Caffarelli. Next question, when was the inauguration of the United Nation 2023 water conference recently? हाल ही में संयुक्त राष्ट्र 2023 जल सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ हुआ? संयुक्त राष्ट्र 2023 जल सम्मेलन का उद्घाटन हाल ही में हुआ है न्यूयॉर्क में। Option number C New York. Next question, which country has topped the list of self made billionaire in the recently release list? हाल ही में जारी लिस्ट में स्वनिर्मित अरबपतियों में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? स्वनिर्मित अरबपतियों में जो देश अभी हाल ही में शीर्ष पर रहा है वो है चीन। ऑप्शन नंबर सी चाइना यहाँ पर राइट आंसर होगा। दूसरे नंबर पर है यूएसए और तीसरे नंबर पर है India. Next question, which country won the under 19 women T twenty world cup 2023? Under 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 किस देश ने जीता? तो ये जीता है भारत ने, इंडिया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, what has been renamed as Mughal garden in Rashtrapati Bhavan? Rashtrapati Bhavan में स्थित मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका अब नाम बदलकर रखा गया है अमृत उद्यान या Amrit garden. Option number C यहाँ राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, air military exercise Veer Guardian 2023 has taken place between India and which country? Bharat और किस देश के बीच वायु सैन्य अभ्यास वीर गार्जियन 2023 में हुआ? तो ये हुआ है भारत और जापान के बीच में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ जापान राइट आंसर होगा। Next question, in which state was the thirteen century Hoysala period hero stone discovered? किस राज्य में तेरहवीं सदी का होयसल काल का हीरो स्टोन खोजा गया है? तो हीरो स्टोन ये अभी हाल ही में खोजा गया है कर्नाटक में। Option number A right answer. आगे next question, which district of Kerala has been declared as the first constitution literate district of the country? Kerala का कौन सा जिला देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है? वह केरल का कोल्लम जिला। ऑप्शन नंबर बी कोल्लम यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी ने प्रथम पुरस्कार जीता? चौहत्तरवां जो गणतंत्र दिवस परेड हुई थी उसमें उत्तराखंड की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता था। ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which states Har Gaon Hariyali initiative has created a record of planting 90 lakh saplings? किस राज्य की हर गांव हरियाली पहल ने उन नब्बे लाख पौधे लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये रिकॉर्ड बनाया है जम्मू कश्मीर ने। Option number A right answer होगा 140 का।
आगे नेक्स्ट देखिए, the chief minister of which state has recently announce the Ladli Behna scheme. किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में लाडली बहना योजना की घोषणा की है? लाडली बहना योजना की घोषणा हाल ही में की है मध्य प्रदेश ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट देखिए, where is the inauguration of Khadi festival 2023। Khadi उत्सव 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया? खादी उत्सव 2023 का उद्घाटन किया गया है मुंबई में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ मुंबई राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, when is national immunisation day declared, यानी कि राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया जाता है 16 मार्च को। Option number B sixteen March यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, when was Silicon Valley Bank founded? Silicon Valley Bank की स्थापना कब हुई थी? सिलिकॉन वैली बैंक की स्थापना हुई थी सेवनटीन्थ अक्टूबर 1983 को। तो यहाँ पर 1983 राइट आंसर होगा option number C. Next question, who has been the new chief minister of Tripura? Tripura के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? और त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री बने हैं Manik Saha. Option number B right answer होगा मानिक साहा। नेक्स्ट देखिए, who, who was honoured with the thirty second Saraswati Samman 2022? बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 से किससे सम्मानित किया गया? बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 ये सम्मानित किया है इसे, अ, शिव शंकरी जी को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और 2021 का अगर पूछा जाए तो 2021 से सम्मानित किया गया है रामदर्शा मिश्र को। नेक्स्ट देखिए, which Indian city has been honoured with the partnership for the healthy cities award 2023 by the World Health Organization. विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने partnership for healthy cities award 2023 से किस भारतीय शहर को सम्मानित किया है? तो वो भारतीय शहर है बेंगलुरु। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इसका देखिए राइट आंसर होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who won the title of Mrs India 2023? Mrs India 2023 का खिताब किसने जीता है? तो फ्रेंड्स मिसेज इंडिया 2023 का खिताब जीता है चेतना जोशी तिवारी ने, जो कि यहाँ ऑप्शन में नहीं दिया गया, चेतना जोशी तिवारी ने। तो शायद इस क्वेश्चन का ग्रेस मार्क मिल सकता है। तो मिसेज इंडिया 2023 का खिताब जीता है चेतना जोशी तिवारी ने। आगे next question, where has the world's first 2000 metre long bamboo crash barrier, uh, beam installed? इनके दुनिया का पहला 200 मीटर लंबा बांस क्रैश बैरियर कहाँ पर स्थापित किया गया है? बांस क्रैश बैरियर जो है स्थापित किया गया है महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इसका देखिए राइट आंसर होगा। आगे देखिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन जीके का, अ, Harshika Ramachandra is related to which sport? Harshika Ramachandra किस खेल से संबंधित हैं? हर्षिका रामचंद्र ये संबंधित हैं तैराकी से, स्विमिंग से। Option number D is the right answer. तो इसी के साथ देखिए अभी हमने HP JBT का जो स्पेशल टेट का एग्जाम था अक्टूबर 2023 में ये कंडक्ट करवाया गया एचपी बोर्ड द्वारा आज के दिन। इसका हमने जीके वाला सेक्शन जो था डिस्कस कर लिया, करंट अफेयर के सभी क्वेश्चन डाले गए थे इसमें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।